Hello friends, welcome to Student Pedia. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं NFOBC scholarship किसे मिलती है, क्या PhD परस्यू कर रहे हैं उन्हें या PhD से पहले मिल जाएगी ताकि आप PhD में इसका लाभ उठा सके। सब कुछ जानेंगे और इसके डिटेल में वीडियो मैंने कई वीडियो बना दी है, कितने लोगों को मिलता है, कब मिलता है, क्या प्रोसीजर रहता है ओवरऑल सिलेक्शन प्रोसीजर से लेकर, तो वो भी आप वीडियो देख सकते हैं। सर्च करना है NFOBC Student Pedia, आपको बहुत सारे वीडियोस इसमें देखने को मिल जाएंगी। और यहाँ पर बता दूँ सीट्स काफ़ी कम होते हैं, लिमिटेड नंबर्स को दिया जाता है। यहाँ पर जो है लिमिटेड नंबर ऑफ स्टूडेंट को क्यों दिया जाएगा, क्योंकि साल में यहाँ पर याद रखें एक हज़ार सीट्स जो है आपको दी जाती है। एक हज़ार सीट्स में जो है आप देखेंगे यहाँ पर जो है आपके चार एग्जामिनेशन होते हैं। तो यहाँ पर कौन कौन से एग्जामिनेशन है, तो यहाँ पर देखेंगे दो बार आपका यूजीसी नेट होगा, ठीक है, और सीएसआईआर नेट आपका दो बार होता है। तो उसमें जो है डिवाइड हो जाती है सीट्स, परसेंटाइल यहाँ पर जो है आप देखेंगे अलग-अलग होती हैं, जितने नंबर ऑफ स्टूडेंट यहाँ पर एग्जामिनेशन दे रहे हैं और इनका अलग से क्राइटेरिया होता है, उसके बेसिस पे यहाँ पर जो है अलग-अलग नंबर हर टाइम पे आपको देखने को मिलेगा रिजल्ट में कि कभी दो सौ लोगों को मिला है, कभी ढाई सौ, कभी इसी के बीच में रहता है, ठीक है। अब यहाँ पर बात करते हैं NFOBC जो है एलिजिबल तो आप हैं जब आप मास्टर्स फॉर्म फिलअप कर दें। मास्टर्स में जो है फॉर्म फिलअप अगर आप करते हैं यूजीसी नेट या सीएसआईआर नेट की ओबीसी कैंडिडेट है तो आप यहाँ पर एलिजिबल हो जाते हैं NFOBC के लिए। अब यहाँ पर एलिजिबल तो हो रहे हैं, तो क्या मास्टर्स में ये मिल जाती है? क्योंकि आप देखें यहाँ पर मास्टर्स में बहुत यहाँ पर लोग बोलेंगे आपको कि जी नहीं, यहाँ पर मास्टर्स में नहीं मिलती, जो कि बात बिल्कुल यहाँ पर सही है, क्योंकि यहाँ पर जो है क्राइटेरिया आप अगर आप देखते हैं तो वहाँ पर आपको मेंशन देखने को मिलेगा कि priority will be given to the student who already pursuing PhD, ठीक है, यानी जो PhD में एनरोल है उनको यहाँ पर प्रायोरिटी दी जाती है, पर आपका स्कोर बहुत क्लोज होता है, यानी आपने यहाँ पर बहुत कम परसेंटाइल से मिस कर दिया और जो है मास्टर्स में आप है तो वो आपके चांसेस यहाँ होते हैं कि आपको भी मिल जाएगा। पर मोस्ट ऑफ केस में यहाँ पर PhD PhD scholar जो परस्यू कर रहे हैं PhD उनको यहाँ पर दी जाती है, ये आपको ध्यान रखना है, क्योंकि यहाँ पर ऑफिशियल जो आप देखें इनका जो नोटिफिकेशन है उसमें ये मेंशन रखते हैं, पर यहाँ पर चांसेस बिल्कुल रहता है। अगर चांसेस नहीं होता तो अगर मास्टर्स में फॉर्म फिलअप आप कर रहे हैं तो यहाँ पर ऑप्शन ही आपके पास नहीं दिया जाता कि आप NFOBC के लिए एलिजिबल है या नहीं। तो मास्टर्स में बिल्कुल चांसेस होते हैं, पर बहुत ज़्यादा यहाँ लक का मैटर करता है। होप आपको समझ में आ गया। Thanks for watching, best of luck.